दलहोसी डलहोसी लोच के एक अग लगने की घटना को ले करके पूरे इलाके में तनावबैक्थ हो गया है घटना में कहा जा रहा था कई पेपरों ने ये ये छाप दिया है कि डलहोसी में एक मकान में 23 नमबर एनस रोड में एक मकान में आग लगा जो जलके खाखो गया जबकि ऐसा कोई घटना वहाँ पर घटा ही नहीं है आग लगा हुआ था ये घटना सही है कि रात को धाई बजे करीब दो बजे के बाद एक आग लगा है जो सौट सर्कल से जो मीटर बॉक्स उसमें आग लगा हु अंदे में या करके पूरी आग को कांट्रोल में कर लिया किसी का कोई बड़ी को आपकर ना कोई हाक्सा उवा ना ऐसा कोही बहुत बढ़ा दुर घटना घटा फिर भी पेपर में जिस प्रकार से घटना प्रकासित में आई इसके बाद वहां के लोगों ने कलबिरूत पर दर्शन किया है इसको लेकर के भूला सुमकरने कहा है अभी अभी 53 एनस रोट में वीचे में मीटर बॉक्स में आग लगने से उपर दो तल्ले में आग की पूरी लपट हुआ निकल रहा था हम देखने के बाद संग संग खाना को फोन किये खाना वहां संग संग खाना से ससक्रेज सब्सक्राइब कने सिथा हुआ को रास्ता नहीं नहीं खुलने आगट बन था जत को हम राठीवारी जीद inconsistent मिलकर करके गेट को तोडने के लोग यहां दर्शक बने थे, आसनल का महौल था, किसी वी तरह यहां पर आग को कंट्रोल मिले लिया गया, आग को यहां पर तिर्पन्नमबा एन्स ओड में एक घंटा पकड़े इसको फोण को, तिर्पन्नमबा एन्स ओड में हाँ पर आग लगा था, जो आग लगने इसे, पुलिस आने के बाद में पुलिस के सहिजोग से, हम लोगों ने गेट को तोर करके, अंदर में मज़ूरों के सहिजोग से पाए दर्वर जो आपको उठा दिया गया है, पाई भी करके गाड़ी आई है, और हम लोग सेस्टी के इंतियार कर रहा है, कुछ फोड़ों में सेस पुलिस के लोगों को सभी को धन्यवाद देते हुए, मैं अपनी बाद में समा प्रक्ता हूं अरत माता के लिए और अब जो वहाँ पर जो दुकानदार है, जिनका वहाँ पर आपिस कर्याल है, उन लोगों का कहना है कि जिस प्रकार ने पेपर वालों ने बीना घर बैठे जिस प्रकार से रिपोर्टिंग की है, वो कहीं न कहीं गलत है, या किसके सारे पर ये किया गया, ये बहुत बड़ी गंभीर भी से बना हुआ है